हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग?
Sev tamatar ki sabji दोस्तों राजस्थान और गुजरात में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। आज हम इसे घर पे बनाएंगे। वैसे तो इसे वो लोग रेडीमेड सेव के साथ बनाते हैं, जो फ्राइड सेव वाली नमकीन आती है, मोटा सेव जो होता है, लेकिन हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। मैंने जैसे कि आपको बताया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, सॉरी टाइटल में भी, कि आपको कोई भी सेव वगैरह ख़रीद के लाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे ही बनाएंगे। सबसे पहले सेव टमाटर की सब्ज़ी के लिए आपको चाहिए टमाटर। तो मैंने चार टमाटर डाल लिए हैं चॉपर में और इस तरीके से इसे मैंने चॉप कर लिया है। आप कद्दूकस भी कर सकते हैं या फिर बारीक बारीक काट लीजिएगा, प्यूरी बिल्कुल मत बनाइएगा। अब हमें चाहिए कढ़ाई, लोहे की कढ़ाई लेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। कढ़ाई में डालेंगे मस्टर्ड ऑयल, तो तीन टेबलस्पून मैंने डाल दिया है सरसों का तेल इसमें। इसे सरसों के तेल के साथ ही बनाएंगे तो ये ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे डाल रही हूँ मैं सात से आठ के लगभग करी पत्ते हैं। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो करी पत्ता डाल देंगे, आधा छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच डाल देंगे हम हींग और आधा चम्मच डालेंगे राई। जो चीज़ें मैंने यहाँ डाली हैं ये सारी चीज़ें आप डालिएगा, कुछ भी स्किप मत करना। अब डाल दिया है यहाँ पर हमने लहसुन काट करके एक चम्मच, बड़ा चम्मच के जितना हमने यहाँ लहसुन ले लिया है। लहसुन को काफ़ी अच्छे से पका लेंगे। सेव टमाटर बनाने की जो ट्रेडिशनल रेसिपीज़ हैं बहुत तरीके की हैं, लेकिन उसी से मिलता जुलता आपको मैं यहाँ इजी रेसिपी दे रही हूँ। मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च भी बारीक काट करके डाल दी है। तो सेव टमाटर आप इस तरीके से बनाएंगे ना तो ये बहुत ही आसान रेसिपी है। बहुत रेसिपी है सेव टमाटर बनाने की, मैं आपको सबसे आसान वाली दे रही हूँ। अब इसमें डाल दिया है हल्दी पाउडर आधा चम्मच। हल्दी पाउडर डालने के बाद में हम गैस को जो है जब पाउडर मसाले डालेंगे तो धीमा रखेंगे। लाल मिर्ची का पाउडर मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर जो हमने जो है चॉपर में चॉप करके रखा हुआ था। Handy chopper से बस दस सेकंड में ही जो है चार से छः टमाटर या इससे ज़्यादा भी जो है चॉप हो जाते हैं। अगर आपको Handy chopper ख़रीदना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप वहां से इस तरीके की और भी अच्छी अच्छी चीज़ें खरीद सकते हैं। तो अब यहाँ हम डालेंगे थोड़ा नमक। नमक जो है इसे सॉफ्ट भी करेगा टमाटर को। थोड़ी हल्दी कम लग रही थी तो मैंने हल्दी डाल दी है। अब डालेंगे यहाँ पर हम एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर का और अच्छे से धनिया को मिला देंगे। अब इसमें हम आ, मसाले जो हैं, जो ये टमाटर है, इस टमाटर को यहाँ पे ज़्यादा नहीं पकाना होता है, इसे थोड़ा सा पानी डाला हुआ है। यानी जैसे हम नॉर्मल मसाला पकाते हैं ना, बहुत देर तक तेल छोड़ने तक, हमें वैसे नहीं पकाना है। पकाना है इसे लेकिन उतना ज़्यादा नहीं। अब ये देखिए मीडियम फ्लेम पे अच्छे से जो है पक रहा है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा गुड़। ये बहुत ज़रूरी इंग्रेडिएंट है, टमाटर की खटास को ये बैलेंस करता है, टेस्ट को एनहांस करता है। गुड़ डाल दिया है मैंने, आधा छोटी चम्मच के जितना डाला है, एक छोटा सा टुकड़ा डाला हुआ है मीडियम साइज़ का जो है। अब इसे गुड़ के साथ में अच्छे से हम मिक्स करेंगे।
तो देखिए बहुत ही टमाटर का कलर अगर काफ़ी लाल होगा तो ये करी जो है लाल बनेगी, या फिर इसके लिए आप कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भी स्टार्टिंग में तेल में डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पानी। टमाटर को बॉयल होते होते पकते हुए दो से तीन मिनट हो चुके थे तो मैंने इसमें डाला है पानी। तो अभी आधा गिलास के जितना ही मैंने इसमें पानी डाला हुआ है, आधा गिलास के लगभग और पानी डाल देती हूँ। पहले ही बता दूँ कि इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा तो इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा ही रखिएगा, क्योंकि ये रेसिपी जो है पानी अब्जॉर्ब करती है। यहाँ लिया है आधा कटोरी बेसन एक बड़े बर्तन में, इसमें डालेंगे थोड़ी सी बिल्कुल हल्दी, थोड़ी सी मिर्च और एकदम थोड़ा सा ही नमक। ये सारी चीज़ें बस थोड़ी थोड़ी डालनी है। इसके साथ ही डालूंगी बहुत ही थोड़ा सा दो चुटकी के जितना, दो पिंच के जितना क्यूमिन सीड्स यानी जीरा। इसके बाद इसमें जाएगा अजवाइन, तो आधा छोटी चम्मच अजवाइन डाल दीजिएगा। बेसन और अजवाइन का जो कॉम्बिनेशन होता है बहुत ही अच्छा रहता है और जो रेडीमेड सेव आते हैं उसमें भी जो बेसन सेव या गाठिया वगैरह रहता है, अजवाइन डला रहता है। तो अब हमें क्या करना है, इसे हम पहले अच्छे से सूखा मिक्स कर लेंगे, फिर इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो आप चाहें तो इसमें ऑयल वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम इन्हें डीप फ्राई वगैरह तो करेंगे नहीं, तो जो है हमें यहाँ ऑयल की ज़रूरत नहीं है। हम एकदम सिंपल से तरीके से ही इसे कम से कम इंग्रेडिएंट में बना रहे हैं। तो अब आप जो बेसन का यहाँ पे मैं ये एकदम बैटर जैसा बना रही हूँ, इसकी आप कंसिस्टेंसी देखिएगा, ये बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, लेकिन पकौड़ों की तरह ये बहना भी नहीं चाहिए। इस तरीके का होना चाहिए कि आप बर्तन को उल्टा भी कर दें तो ये गिरे नहीं। और अभी मैंने इसमें जो है लास्ट में बिल्कुल डाल दिया है आधा चम्मच तेल। तेल इसलिए डाला है कि इससे मैं आप आगे जब हम बनाएंगे, इससे सेव बनाएंगे तो बहुत ही सिल्की बनेंगे, अच्छे से बनेंगे वो। तो अब जो बैटर है हमारा रेडी है। अब इसमें हम कुछ नहीं डालेंगे, कोई सोडा वगैरह नहीं डालना है, कुछ नहीं डालना है। जबकि जो जो नमकीन, जो रेडीमेड नमकीन रहती है उसमें सेव सोडा पड़ा रहता है और वो डीप फ्राइड होते हैं, बहुत ही तेल होता है उनमें। तो हम आज इसे बिल्कुल भी डीप फ्राई नहीं करने वाले हैं। बस आपको आधा कटोरी बेसन चाहिए, इस तरीके की छलनी चाहिए। इस छलनी को अब हम कर लेंगे पानी से गीला। दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए हमने पानी से इसे गीला कर लिया है। ऐसा करने से जब हम इसमें सेव गिराएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से सेव जो है बनेंगे। तो अब जब हम इसे बनाने चलेंगे तो जो जो हमारा ये नीचे ग्रेवी है ना टमाटर वाली, इसे बॉयल पे होना चाहिए, इसे उबलना चाहिए। तो अब जैसे कि आप वीडियो में क्लियर देख पा रहे हैं, बैटर को हम थोड़ा-थोड़ा बैटर लेंगे और छलनी में रखेंगे और बस तुरंत ही इस काम में आपको दो मिनट भी नहीं लगेंगे। बस हाथों से दबा करके इसे जो है बढ़िया इसमें देखिए बिना मशीन के ही, बिना कोई झंझट किए, बिना कोई बर्तन गंदा किए।
आपका जो है सेव जो है कितने बढ़िया सेव जो है बन गए हैं। तो एकदम बहुत ज़्यादा तेज़ी तेज़ी से भी नहीं बनाएंगे, धीरे धीरे हम इसे इस तरीके से प्रेस करते रहेंगे, सेव गिरते रहेंगे नीचे उबलते हुए ग्रेवी में, और जो है इसी में ये जो बेसन है पकेगा हमारा। तो बस आप जो है चेक करते रहिएगा, ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा आपने बेसन का बैटर बना लिया है और आपने बहुत ज़्यादा सेव छान दिए हैं ग्रेवी में। ज़्यादा नहीं छानना है, मीडियम से ही रहे। जैसे कि हम सब्ज़ी बनाते हैं कि सब्ज़ी में ग्रेवी भी थोड़ी सी दिखे, बाकी की चीज़ें भी दिखें, तो वैसा ही हमें करना है। बहुत ही अच्छा जो है जो, जो ये सेव है, ये सेव की जो सब्ज़ी है ना, वो उस वाला जो सेव होता है उससे ज़्यादा टेस्टी लगती है रेडीमेड वाले सेव से। रेडीमेड सेव में ये एक दिक्कत होती है, जब गरम-गरम ग्रेवी में आप सेव डाल देते हैं तो वो एकदम जो है एकदम पिघल जाते हैं बिल्कुल, वो सेव जो है ज़्यादा देर तक वो आप उन्हें रख नहीं सकते। बट इस सब्ज़ी को आप आराम से पूरा दिन रख सकते हैं, कहीं भी टिफ़िन में दे सकते हैं, बंद करके गरम-गरम ही भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हमने सेव छानने के बाद में इसे हमें धीमी आंच पर सात मिनट के पाँच से सात मिनट पकाना है। थोड़ा सा डाला है किचन किंग मसाला, थोड़ा सा डाला है गरम मसाला और थोड़ा थोड़ा ही डाला है और पाँच से सात मिनट पका लेंगे। बीच में अगर आपको लगता है कि पानी कम हो रहा है तो आप इसमें आधा गिलास पानी और डाल दीजिएगा। लेकिन जो बेसन हमने डाला है वो कच्चा था, क्योंकि सेव जो है, सेव को अच्छे से पकाना बहुत ज़रूरी है यहाँ पर, इस बात का खास ख्याल रखना है। और ये सेव भी ना बहुत ही सॉफ्ट बनकर आते हैं, बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो देखिए अब जो ग्रेवी है थोड़ा थोड़ा सा तेल ग्रेवी ने रिलीज़ कर दिया है, इसका मतलब हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। तो हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं कि जो सेव है ये रेडीमेड वाले नहीं हैं। और सब्ज़ी का जो टेस्ट है, जैसे मैंने बताया, अगर आपको लग रहा है आपने जो टमाटर लिए हैं काफ़ी खट्टे हैं तो गुड़ थोड़ा सा बढ़ा दीजिएगा। नमक मिर्च आप एडजस्ट कर लीजिए। इसमें हम घी डालकर गर्मा गर्म चावल और रोटी के साथ में सर्व करेंगे। दोस्तों sev tamatar ki sabji एकदम आसान तरीके से बनकर तैयार है। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए और जब भी कुछ समझ में ना आए तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना दोस्तों।